अप साइड से जो मेरा प्राइस है वो डाउन साइड की मूव दिखाया। अभी हम हमने इसको हायर टाइम फ्रेम पर नहीं देखा, इसको हमने हायर टाइम फ्रेम पर नहीं देखा, सिर्फ हम इतनी सी कैंडल्स देख करके इसको कुछ एक्सप्लेन या फिर जस्ट एग्जांपल के लिए हम इन कैंडल्स का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ हमने इतनी से इतनी सी कैंडल ले ली। वन वीक का टाइम हमने आपको दिया है कि आपको हम जो एक फॉर्मेशन बता रहे हैं, आप उस एक फॉर्मेशन की प्रैक्टिस पूरे वीक करो। आपको लगता है कि वीडियोस दिए हैं, आप में से बहुत से लोग होंगे, आपने सोच रहे होंगे अपने मन में कि वीडियोस और वन मंथ का समय कहीं से मैच नहीं कर रहा। हम चाहें तो इस वीडियोस एक दिन में ख़त्म कर सकते हैं। आप में से बहुत से लोगों ने सोचा, हमें भी कोई शौक नहीं है कि एक ही टॉपिक को आपको हम इतने वीक तक प्रैक्टिस करवाएं, ख़त्म करवा सकते थे पंद्रह दिन में ही। तो इतना फोर्टी फाइव डेज किस लिए? ये सिर्फ टाइम पास नहीं है। आप जब एक फॉर्मेशन की प्रैक्टिस कुछ समय तक करोगे तो क्या होगा, उस फॉर्मेशन के बाद में प्राइस की जो मूवमेंट्स होते हैं वो कहीं ना कहीं आप, तो क्या होगा कि इन फॉर्मेशंस के बाद होने वाली मूवमेंट से आप कुछ बहुत जान पहचान आपकी होगी। जब ये दो कैंडल्स ये बनती हैं या फिर चार कैंडल्स ऐसी वाली बनती हैं, तो उसके बाद जो मूवमेंट होते हैं ना, ये कुछ ना कुछ जाने पहचाने मूवमेंट्स होते हैं। आपको काम करने में बड़ी आसानी होगी। और अगर सिर्फ ऐसे ही कि टाइम पास के लिए हमने दिया है आपको फॉर्मेशन और आप कर रहे हो अपना ट्रेड या फिर कुछ काम कर रहे हो, तो ये फ़ायदा नहीं होगा। इस वजह से हम जो भी आपको होमवर्क दे रहे हैं उसको बहुत अच्छी तरह से कंप्लीट करिए, प्रैक्टिस करिए, ठीक है ना। अब दूसरी चीज़ आती है कि ये जितनी भी फॉर्मेशंस हैं, इतना सारा मतलब समय देने का मतलब क्या हुआ कि ये जितनी भी फॉर्मेशंस हैं, हम चाहते हैं ये जो प्रोसेस होता है मार्केट को समझने का, ये प्रोसेस आपको कोई भी बताएगा नहीं। ये बहुत बेसिक चीज़ है। कल ही हम एक इंटरव्यू देख रहे थे एक ट्रेडर का, फॉरेन फॉरेन का ही था वो। तो उन्होंने मतलब सामने एंकर बैठे हुए थे, शिव जी से हमारी यही बात हो रही थी कि सामने एंकर बैठे हुए थे और उन्होंने पूछा कि आप इतनी एक्यूरेसी ले आते हो, हम इतने सालों से सीख रहे हैं, हमारे अंदर एक्यूरेसी नहीं है। तो अपने ट्रेडर ने जिनका इंटरव्यू लिया जा रहा था, उन्होंने बोला कि आप उस वक्त आप पैदा भी नहीं हुए थे जब से हम ट्रेड करना स्टार्ट किए हैं, आपको क्या लगता है हम अभी अब अगर अपना सीक्रेट भी हम आपको बता दें, एक्सपीरियंस मैटर करता है। एक्सपीरियंस क्या होता है, सेम फॉर्मेशन हमने आपको बताई है। आज ट्रेड लेने से पहले, मतलब जब प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर रहा था, अपनी फॉर्मेशंस को भी ब्रेक किया, हमने एंट्री इतने ऊपर क्यों ली? प्रीवियस डेज के कुछ इंपॉर्टेंट कैंडल्स थी, हमने वेट किया कि प्राइस 915 के ऊपर नहीं जाना चाहिए, 915 के रहेगा ही नीचे ही, अगर ऊपर गया तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। हमने कुछ अपनी कॉन्फर्मेशन वहां पर ली, हमने ट्रेड किया। ये जो प्रोसेस है ना, काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है। 45 डेज में मेरा जो अपना प्रोस्पेक्टस है आपको दिखा समझाने का, सिखाने का, हम आपको क्या सिखाना चाह रहे हैं, तो ये जो 45 डेज में हम आपको सिखा रहे हैं किस तरह से अभ्यास को हम आगे बढ़ाएंगे मार्केट के अंदर। हम जो प्रैक्टिस कर रहे हैं अपनी, इस सभी लोग ध्यान से सुनिएगा, जस्ट ये लेक्चर है तो हम व्यस्त हैं या फिर लेट करके सुन रहे हैं, है ना, अवेयर होकर के इस बात को सुनिए। ये जो प्रोसेस है अपना कि वन मंथ में हम आपको सिखाने की या बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई भी एक फॉर्मेशन है ना, उसका अभ्यास हम किस तरह से करते हैं, हम प्रैक्टिस कैसे करते हैं। सेवन डेज में आप किसी भी एक फॉर्मेशन के ऊपर प्रैक्टिस करने लायक नहीं बन पाओगे। अगर हम एक ही फॉर्मेशन की प्रैक्टिस बताएं ना, हमारे सर ने हमको करीब डेढ़ या दो साल तक सिर्फ एक एक फॉर्मेशन की प्रैक्टिस करवाई है, करवाते ही रहते थे। फाइव डेज में एक फॉर्मेशन या फिर दो फॉर्मेशन की अगर हम प्रैक्टिस आपसे बोले तो आप उसमें परफेक्ट नहीं हो सकते। आप क्या कर सकते हो, अच्छा एक फॉर्मेशन की प्रैक्टिस हमको कैसे करनी है ये इन फाइव डेज में हमको पता चल जाएगा। आने वाले फाइव डेज में बाकी और फॉर्मेशन की प्रैक्टिस हमको इन फ्यूचर कैसे करनी है ये हमको पता चल जाएगा। आपको प्रैक्टिस के लिए हम या फिर शिव जी दोनों लोगों का ही काम है। आ, हमारी जो ड्यूटी वो आपको आफ्टर फोर्टी फाइव डेज किस तरह से अपने आगे की प्रैक्टिस कर सकते हैं। थर्टी डेज में जितनी भी फॉर्मेशन हमने आपको बताई है सारी आपको प्रैक्टिस करनी है सही से। स्टॉक सिलेक्शन के जितने भी मेथड्स बताएं सबको देखिएगा, पूरा पूरा वीक मिलेगा आपको उसकी प्रैक्टिस करने के लिए। फॉर्मेशंस जितनी पूरा पूरा वीक मिलेगा उन फॉर्मेशंस की प्रैक्टिस करने के लिए। आफ्टर फोर्टी फाइव डेज हम जितने भी मेंबर्स हैं, हमारा अपना टारगेट है कि आप लोगों में से अधिकतर लोगों को हम प्रॉफिटेबल बना दें। प्रॉफिटेबल बनना होगा आपको, अगर सर्वाइव करना है आपको तो बहुत आगे निकलना होगा। मतलब ये मान के चलेगा कि थर्टी डेज तक कोई ट्रेडिंग नहीं और उसके बाद टू वीक्स आपको मिलेंगे, टू वीक्स में आपको प्रॉफिटेबल बनना है। जान लगा दीजिएगा अपनी जान, इन द सेंस हमें कोई वो नहीं करना है कि मजदूरी या फिर कुछ बहुत मेहनत करनी हो, मेहनत इन द सेंस कि हमें अपना दिमाग चलाना है, है ना। हमें सिर्फ और सिर्फ अपनी साइकोलॉजी के ऊपर कंट्रोल करके रखना है। Market is nothing, it's all about your psychology. Psychology का मतलब, अब हम साइकोलॉजी का अगर आ, मान के चलिए कि अगर हम अपनी साइकोलॉजी का पोस्टमार्टम करते हैं तो हम मार्केट में अगर हम साइकोलॉजी की बात करें तो क्या हो सकता है साइकोलॉजी? बायर सेलर्स या फिर सपोर्ट रेजिस्टेंस, इनकी साइकोलॉजी को हम अलग रखेंगे। क्या इनसे ज़रूरी, इनसे बेहतर कोई साइकोलॉजी अगर हम देख पा रहे हैं तो वो क्या हो सकती है? हम जितना समझते हैं कि मनी मैनेजमेंट से बड़ी कोई साइकोलॉजी नहीं है, रिस्क मैनेजमेंट से बड़ी कोई साइकोलॉजी नहीं है। बाकी जो आगे की साइकोलॉजी हो गई है हम उनको एज अ टेक्निकल डिपार्टमेंट में डाल सकते हैं कि अब जिस साइकोलॉजी की हम बात कर रहे हैं वो मेरे सपोर्ट्स पर काम करती हैं, यहाँ पर काम करेंगी, वो अपने रेजिस्टेंस पर काम करेंगे, वो अपने स्विंग पर काम करेंगे या फिर अपनी ओपनिंग पर काम करेंगे। ये साइकोलॉजी अलग हो गई। साइकोलॉजी को भी हम दो ही पार्ट में रख सकते हैं, एक तो हमारी टेक्निकल और दूसरा जब हम कहते हैं मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट। मनी और रिस्क में कोई भी टेक्निकल नहीं आता है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके आपके हाथ में है। ना ही हम इसको फंडामेंटल साइकोलॉजी बोल सकते हैं, ना ही हम इसको टेक्निकल बोल सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी मेंटल एक सिचुएशन होती है जिसको हम लोग मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट बोलते हैं। तो किसी भी टेक्निकल एस्पेक्ट से मार्केट को देखना या फिर टेक्निकली हमें काम करें या फिर फंडामेंटली काम करें, उससे अच्छा है। मतलब वो, वो ज़रूरी है, ऐसा नहीं कि वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट। अगर एक बार आप टेक्निकली गलत हो जाओ चलेगा, एक्सेप्टेड है, कोई भी हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता, आप भी नहीं हो सकते, हम भी नहीं हो सकते। हमने भी एस एल दी है अभी दो दिन पहले, तीन दिन, हमेशा हम सही नहीं हो सकते। आप गलत हो गए, टेक्निकली गलत हो जाओ सही है, मनी मैनेजमेंट बिगड़ना नहीं चाहिए किसी भी हाल में, किसी भी सूरत में मनी मैनेजमेंट बिगड़ना नहीं चाहिए। आप सभी लोग ध्यान रखिएगा इस बात का। हमको बहुत बुरा लगता है कि जब हमारा होमवर्क हमको कंप्लीट करके नहीं दिया जाता। आपसे कभी भी किसी भी क्लास में कोई इतना ऐसा नहीं बोलेगा कि आप हमको होमवर्क दो, होमवर्क दो, होमवर्क दो। हमें क्या मतलब है आपके होमवर्क से? उसके बावजूद भी हम जितना हो सकता है हम कंट्रोल करते हैं। कोशिश करिए जितना होमवर्क आप लोगों को दिया जाए सारा का सारा होमवर्क अपना कंप्लीट कीजिए। और यहाँ पर कोई जादू नहीं होने वाला, सिर्फ क्या है आपको मेरे, हम अपने इंस्ट्रक्शंस देंगे, आपको बस मार्केट में उसको अप्लाई करना है। ये नहीं होना चाहिए कि आफ्टर आफ्टर थर्टी डेज जब आपको हम ट्रेड करने के लिए बोल रहे हैं तब हमको बोलो सर ये डबल बेरिश बना तो था, इसके नीचे प्राइस गया भी है, फिर भी ये नीचे नहीं गया, यहाँ से ये ऊपर ही चला गया, ऐसा क्यों हुआ? फिर हम आपको बताएंगे देखिए हायर टाइम फ्रेम पर ये हुआ था, ये लोअर टाइम फ्रेम पर ये हुआ था, कि आप वीकली चार्ट पर देख लो तो ये हुआ था, फिर डेली चार्ट पर चार्ट पर देख लो तो ये हुआ था। इससे अच्छा है कि आप खुद इसको ऑब्जर्व करो, ऐसा क्यों हुआ कि सपोर्ट्स फर्म हो जाने के बाद हमारी ये कैंडल डाउन साइड की तरफ क्लोज हुई। सब कुछ सेटअप अगर आप टेक्निकली देखोगे तो सेटअप सही है, लेकिन फिर भी प्राइस नीचे की तरफ क्लोज हो जाने के बाद यहाँ से फिर ये ऊपर क्यों भाग गया, यहाँ से प्राइस आपका ये ऊपर क्यों चला गया? ये सब छोटी छोटी चीजें हैं। ये जब आप मार्केट में सिर्फ किसी एक फॉर्मेशन को जब हम बोल रहे हैं आप प्रैक्टिस करो, तो किसी एक ही फॉर्मेशन को जब आप दिन रात देखोगे, मार्केट चल रही है, ये ये जो भी कार्निवाल कॉर्पोरेशन का जो चार्ट चल रहा है ये रनिंग है। इसके अलावा हम देखिए बैंक ऑफ अमेरिका का चार्ट है, देखिए इसको हम चलाते हैं, बैंक ऑफ अमेरिका है, ये charts रनिंग है, आप इसका यूज करिए ना। Price Action हर जगह सेम होता है, जरूरी नहीं है कि आप सुबह नौ से तीन बजे तक ही प्रैक्टिस कर पाओ, वो आपके उसके ऊपर है, साइकोलॉजी के ऊपर, आप कितना चाहते हो प्रैक्टिस करना। चौबीस घंटे मार्केट चलती है, करेंसी मार्केट बंद ही नहीं होती, वो आधे घंटे के लिए बंद होगी फिर से वो रन हो जाएगी। आप कितनी प्रैक्टिस करना चाहते हो, इतने सारे चार्ट हैं आपके पास, एक ही फॉर्मेशन को पकड़ करके बैठ जाओ, खूब प्रैक्टिस करो, आप खूब प्रैक्टिस करो उसकी। यही सीक्रेट है इसका। आप जितनी प्रैक्टिस करोगे एक फॉर्मेशन को जितने अच्छे से पकड़ के बैठ जाओगे ना, आप उतने ही परफेक्ट बन जाओगे। आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी, कभी भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और जब तक आप मार्केट में मैजिक ढूंढते रहोगे ना, आपको हमेशा किसी दूसरे की तलाश रहेगी। इस चीज़ को अभी समझ लोगे बहुत अच्छी बात है, वरना आफ्टर सम डेज आपको रियलाइज होगा कि यार हम गलत ही भटक रहे थे, जो कुछ है हमको सब आता था। हम आपको बता रहे हैं, ये हमारा आप हमसे पूछो या शिव जी से पूछो, हमारा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि हम मार्केट में अगर कहीं कुछ लेने जा रहे हैं तो कोई भी हमको कुछ नहीं देने वाला। यही सीक्रेट है मार्केट का। आप किसी भी एक सिस्टम को जितनी भी अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लो, यही आपको आगे पहुंचा देगा। आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं करना है। किसी भी फॉर्मेशन के ऊपर अपने पैर जमा के बैठ जाओ, हमें बस यही करना है। आप कर जाओगे, आप देख लेना, आप कर जाओगे। आप ही लोगों में से देखिएगा कि क्लास में हमको जब हम आगे चल के हम हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो आधे लोग प्रॉफिटेबल होंगे और आधे लोग प्रॉफिटेबल नहीं होंगे। कोई नहीं कह सकता, हम भी इस बात को मान रहे हैं, आप लोगों में से सबको हम प्रॉफिटेबल नहीं बना सकते, लेकिन कोशिश करेंगे। अगर आप भी कोशिश करोगे तो आप बनोगे, आप मेहनत करोगे, आप प्रॉफिटेबल बनोगे। मेहनत करने के लिए हम फिर से बोल रहे हैं, कुछ आपको पसीना नहीं बहाना है, ये जस्ट एक साइकोलॉजिकल आपका मेंटल स्टेटस होता है। अपने आप को बहुत सारी प्रैक्टिस करवानी है, बहुत सारी प्रैक्टिस। आप ही लोगों में से बहुत से लोग होंगे जो टाटा स्टील को ट्रेड करके हमको उसी दिन प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट भेजेंगे भेजेंगे और कुछ लोग होंगे जो स्टॉप लॉस हिट करवा देंगे। दोनों लोग तो एक ही क्लास में पढ़े हैं ना। ये सब कुछ डिपेंड करता है आप कितनी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करते हैं। जितनी भी फॉर्मेशन से हमने टेन प्लेलिस्ट बनाई है वीडियोस की, आप उसको देखो, प्रैक्टिस करो खूब अच्छी तरह। नेक्स्ट वीक हम लोगों को क्या करना है इसके ऊपर बात कर लेते हैं हम। अच्छा, सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस बात की कि ये जो चीज़ हमने बोली ना, इसको अपने जहन में बैठा लीजिए सही से। क्लास ख़त्म हो जाने के बाद भूल मत जाइएगा, बहुत अच्छी तरह से याद रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए आप, आप आपके काम आएगी। जो सीखने का, किसी भी एक नई आर्ट को सीखने का जो प्रोसेस होता है ना, वो यही होता है। आप रातों रात कोई भी आर्ट नहीं सीख सकते, आप रातों रात कोई भी डिग्री नहीं ले सकते, बहुत मेहनत लगती है। हम हमारा एक्सपीरियंस कम है, हमारा बहुत कम एक्सपीरियंस है, आप लोग हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस होल्डर हैं, आप लोग हमसे ज़्यादा अच्छी तरह से ये बात जानते होंगे, है ना। तो हम इस पूरे लेक्चर के दौरान आपको हम किस चीज़ से अवेयर करने की कोशिश कर रहे थे कि कोई भी शॉर्टकट नहीं है, कोई भी शॉर्टकट नहीं है अपने पास। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस, आपका एक्सपीरियंस, आप किस सिस्टम को कितनी अच्छी तरह से और कितने बार किस फॉर्मेशन को प्रैक्टिस की है, इसके ऊपर डिपेंड करेगा आगे इन फ्यूचर आप प्रॉफिटेबल रहोगे या फिर लॉस में, ठीक है ना। अब देखिए नेक्स्ट वीक जो हम लोगों का काम चलेगा ये हो, एक तो ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन होगा। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन को आप मार्क करके रख लोगे, देखिएगा कि जो ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में हमने सिस्टम बताया वो क्या काम करता है, कितने अच्छे से चलता है। नेक्स्ट वीक इसके डाउट्स लेंगे हम ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के, और टाइम फ्रेम हम यहाँ पर लगा लेते हैं फाइव मिनट्स का। हमें कुछ नहीं देखेंगे हम, हमने कोई भी चार्ट नहीं देखा ना, मतलब ऊपर क्या हुआ। चलिए मान लीजिए, चलिए हमने आज का चार्ट देखा है, इसको हटा देते हैं, दो दिन तीन दिन पहले के लेते हैं, चलिए ये वाला ले ले लेते हैं। यहाँ पर हम देख हमारा कहाँ पर फॉर्म हुआ है। अच्छा, ये भी चीज़ आप लोगों को थोड़ा सा प्रैक्टिस करिए, आप लोग अगर सही से प्रैक्टिस करोगे तो ये डाउट आपके पास से आना चाहिए, हम चाहें तो ये बता सकते हैं, लेकिन ये डाउट आप लोग क्लियर करो। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो ये छोटी सी परेशानी आपको आएगी। आप आप ही लोगों में से कोई ना कोई लोग हमसे ये क्वेश्चन पूछोगे, हम उस वक्त इसका जवाब देंगे। अभी इस फॉर्मेशन को ना लेकर के हम इस फॉर्मेशन को ले रहे हैं।
काफ़ी लोगों को डाउट होगा कि यहाँ पर भी तो हम को ले सकते हैं ना, नहीं लेंगे हम। हम इसी चीज़ की, इसी चीज़ की हम बात कर रहे हैं कि प्रैक्टिस करो आप लोग, ये डाउट आपकी तरफ से आना चाहिए मेरे पास। हम अभी मान लीजिए अपनी इस वाली फॉर्मेशन को लेंगे, ये फर्स्ट फॉर्मेशन है, पूरे डे की फर्स्ट फॉर्मेशन। हमने नहीं देखा कि चार्ट कहाँ गया है, क्या किस तरह से काम किया, लेकिन जब हम इनका हाई और लो मार्क करेंगे ना तो आपको ज़रूर यहाँ पर कुछ ना कुछ चेंजेस इन प्राइजेस के पास में देखने को मिलेंगे, ज़रूर से ज़रूर। देखिए प्रैक्टिस आपको पूरे वीक करनी है और इसको बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए आप लोग, सभी लोग। ये लो हमने मार्क कर लिया और ये हाई मार्क कर लिया, है ना। सिंपली जो शुरुआत में हमने आपसे बोला था स्टार्टिंग में कि बॉडी लैंग्वेज को पकड़ने की कोशिश कीजिए, कैंडल्स की बॉडी लैंग्वेज आप पकड़ पा रहे हो, मार्केट को सेंस कर पा रहे हो कि नहीं। यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली, वन टू थ्री, ठीक है, है ना। अब मार्किंग के बाद प्राइस हमारा अपनी अगर इस रेंज में नहीं आया, है ना, इस केस में जैसे बी ओ बी एस सी में प्राइस अपनी इस रेंज में नहीं आया, बहुत से चार्ट आप देखोगे कि अपनी रेंज में आया है वो, है ना, प्राइस नीचे तक आ गया, लेकिन ये डाउन वाली कैंडल को ब्रेक नहीं किया और यहीं से सपोर्ट लेकर के ऊपर चला गया। इस केस में आप क्या करोगे, मार्केट को देखो, आप जितने तरह के चार्ट देखोगे ना, जितने ये एक बात अच्छा हम बता दें कि आप जितने भी ट्रेड करते हो ना, सभी ट्रेड्स का एक्सपीरियंस अलग होता है। इस चीज को कुछ दिन के बाद आप लोग शायद समझोगे, या फिर कुछ अगर आपने एक्सपीरियंस किया तो आप समझ रहे इस बात को कि जितने भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे, पास्ट में आपने अगर मान लीजिए कल हमने कोई ट्रेड एग्जीक्यूट किया, उसमें हमें अलग एक्सपीरियंस मिला, आज से दो साल पहले हमने कोई अगर ट्रेड एग्जीक्यूट किया था तो उसमें अलग एक्सपीरियंस मिला था। ऐसे ही नंबर ऑफ ट्रेड्स जैसे जैसे आपके बढ़ते चले जाएंगे ना, उतने ही आपके एक्सपीरियंस ग्रो होते चले जाएंगे, आपको एक्सपीरियंस आपके बढ़ते चले जाएंगे। मार्केट को खुद आप देखने लगोगे। अगर हम इस लायक भी आपको बना पाए कि मार्केट खत्म होने के बाद अगर आप खुद की गलती भी पकड़ने लग गए ना, तो बहुत बड़ी बात होती है कि मार्केट खत्म हो गई, चलिए मार्केट रनिंग नहीं थी, हमने बहुत सारी चीज़ें हम नहीं देख पाए, नहीं हो सकता। लेकिन जब मार्केट बंद हो जाए तो कम से कम अश्वनी को मालूम होना चाहिए कि क्या गलती हमने यहाँ पर की। और जब वो चार्ट देखे ना, जूम करके, जूम आउट करके, इन करके, तो उनको समझ, अच्छा ये मिस कर दिया हमने, ये चीज़ मिस कर दी, आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है ना। टेक्निकली हम लोग सही हो, अभी हमने बताया ना आपसे, टेक्निकली हम लोग गलत हो सकते हैं, कोई इशू नहीं, सब लोग गलत होते हैं। अगर मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग आप गलत हो गए, रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग गलत हो गए, तो गड़बड़ बात है फिर। तो इस चीज़ को ज़रूर कंट्रोल करिए और अभी से कोशिश करिए, एक आदत सभी लोग डालिए। हमें आज तक बहुत हमने कोशिश की, बहुत कोशिश की, तब जा कर के इस चीज़ को हम थोड़ा सा अपने आप, मतलब अपने अंदर हम ला पाए हैं। आप पूरे दिन में मार्केट में जो भी देखो, जो भी रियलाइज़ करो, जो भी आप एक्सपीरियंस करो, अगर आप हो सके, अगर हो सके तो एक डायरी बना लो, जिसको ट्रेडर्स नोट बोला जाता है, प्रोफेशनल लैंग्वेज में उसको ट्रेडर्स नोट बोलते हैं। आप अपना एक नोट नोटबुक बनाओ और पूरे दिन में मार्केट में आपने क्या देखा, उससे क्या सीखा।
है ना। आपने क्या देखा और उससे क्या सीखा, इस चीज़ को अगर आप नोट करने लगोगे ना, आप सिक्स मंथ्स के बाद से अपनी ग्रोथ देख लेना, आपको याद रहेगा। लिखने से मालूम है क्या होता है, आपके, आपको याद होने लगता है। जो जो गलतियां आपने दिन में की, हो सकता है कल आप जब मार्केट में बैठो तो वही गलती करो जो आपने आज की, लेकिन जब आप लिख लोगे ना तो वो और गहराई से आपको याद रहेगी, यार कल हमने ये गलती की थी, आज नहीं करेंगे। वो गलतियों से ही तो हम लोग सीखते हैं ना। आज हमने कोई गलती की, अब मान लो हम कल भी वही गलती करें, हम परसों भी वही गलती करें, हम गलती से सीख ही नहीं पा रहे हैं। अगर आप लिखोगे तो आपको आपकी गलतियां याद रहेंगी कि हमने कल क्या गलती की थी, आज नहीं करना है। हो सकता है कल थी लिखने के बावजूद भी आपसे आज गलती हो, लेकिन जब उसी चीज़ को आप दो बार, तीन बार, चार बार अपनी नोटबुक में लिख लोगे ना, गारंटी है आप वो गलती आगे से नहीं करोगे। ये सब बहुत छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं अपने आप को इम्प्रूव करने की, बहुत छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं लेकिन बहुत काम करती हैं, ठीक है ना। ये प्रैक्टिस आप पूरी बहुत आराम से इत्मीनान के साथ करिए, खूब सारी प्रैक्टिस करिए। और उसके बाद में ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन है, सेवन्थ नंबर का अपना चैप्टर है, सिक्स नंबर का, उसको प्रैक्टिस करिए, ठीक है ना। आगे आगे मत भागिए, हड़बड़ी मत कीजिए, बहुत आराम आराम से, है ना, बहुत आराम आराम से हम लोग सारा काम करेंगे, जल्दबाजी मत कीजिएगा कोई भी हो। हाफ सेमेस्टर हाफ अपना कंप्लीट हो चुका है, हाफ बचा है, हाफ आने वाले समय तक हम लोग कंप्लीट कर लेंगे अपना, उसके बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे स्टेप बाय स्टेप, जैसे सीढ़ियाँ चढ़ते हैं ना, धीरे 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 one two three four five six seven, ऐसे इस तरह से हम लोग चढ़ेंगे। Three point five, four, four point five, इस तरह से। मार्केट अच्छी होगी तो आप भले ही आप दो लेने जाओ, आपको वन रेशियो एट मिल जाएगा। मार्केट के ऊपर भी कई बार ये डिपेंड करता है, लेकिन शुरुआत में हमारा जो एम होगा वो बहुत बड़ा रेशियो नहीं, अपने आप को प्रॉफिटेबल बनाना मेरा रेशियो है फिलहाल। ये बहुत आगे की चीज़ है ना, अभी नहीं, अभी ये सब कुछ नहीं, अभी सिर्फ हमने आप लोगों को जो बात बोली उसको याद रखिएगा और प्रैक्टिस करिए, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन की प्रैक्टिस कीजिए। क्लास हम लोग यहाँ पर आज की क्लोज करते हैं अपनी, नेक्स्ट वीक हम लोग मिलेंगे।